Welcome to my channel Robust Bazaar. आज हम बात करेंगे IRFC Indian railway financial corporation के बारे में। स्पेशलाइज्ड फाइनेंस में मिड कैप की कंपनी है, मार्केट कैप बहुत बड़ा है 29,142 का। कंपनी ने कोई अच्छा खासा रिटर्न नहीं दिया अभी तक इन्वेस्टर्स को। जो भी इन्वेस्टर्स ने आईपीओ अप्लाई किया था 26 का जो बिड प्राइस था उसको अभी तक कम, ये स्टॉक अभी तक तोड़ नहीं पाया, सिर्फ 26.45 तक गया है बस। इसके बाद ये स्टॉक ऊपर आ ही नहीं पाया। 52 वीक लो की बात करें तो बहुत ज़्यादा नीचे भी स्टॉक नहीं गिरा है। काफ़ी सारे शेयर होल्डर्स इसमें फंसे हुए हैं कि ये स्टॉक कब 26 से 30 रुपये क्रॉस करेगा, 35 क्रॉस करेगा या 40 या 50 तक क्रॉस करेगा तो हम अपना पैसा अच्छा खासा या प्रॉफिट बना सकें। लेकिन मेरा मानना है कि मार्केट कैप बहुत कंपनी का बहुत बड़ा कंपनी का है। मुझे ऐसा लगता है स्टॉक में आपको लंबे समय के लिए बने रहना चाहिए। स्टॉक में मुझे एक मोमेंटम दिखाई देना चालू हुई है, एक राउंडिंग पैटर्न बन रहा है, इसमें कप पैटर्न दिखाई दे रहा है आपको। 15 मिनट्स की अगर टाइम फ्रेम की बात करें तो इसमें एक कप पैटर्न दिखाई दे रहा है और 30 मिनट्स में भी हम चेक कर रहे हैं तो इसमें एक हमें कप पैटर्न दिखाई दे रहा है। मुझे लगता है कि स्टॉक में एक अपसाइड मोमेंटम बनने के लिए तैयार हो रहा है स्टॉक ये। इसका पहला रेजिस्टेंस आ रहा है twenty two point four six, बाईस रुपये फोर्टी सिक्स पैसे, बाईस रुपये साठ पैसे। फिर इसके बाद एक आ रहा है ट्वेंटी थ्री रुपीज़ एटीन पैसा। स्टॉक जब ट्वेंटी थ्री रुपीज़ सिक्सटी टू पैसा क्रॉस करेगा तो इसके बाद इसमें मोमेंटम चालू हो जाएगी बाइंग साइड। इस स्टॉक में जो इन्वेस्टर्स फंसे हुए हैं वो इसको लॉन्ग टर्म के लिए रखें। नए इन्वेस्टर्स अगर अभी इस फ़िलहाल की रेट में इसमें ख़रीदारी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। स्टॉक कोई ऐसा बहुत ज़्यादा डाउन साइड मोमेंटम नहीं बना रहा है, एक अपसाइड मोमेंटम बना रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से स्टॉक अब अपसाइड ही जाने की संभावना ज़्यादा समझ में आ रही है। ये ऐसा मेरा पर्सनल व्यू है, आप इसमें अपने रिस्क के हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी मुझे ऐसा लगता है कि स्टॉक का भविष्य अच्छा है। अगर इसमें आप 2 या 3 साल देते हैं तो स्टॉक कम से कम 100 क्रॉस होगा आराम से। बस थोड़ा स्टॉक को एक मोमेंटम बनाने की तैयारी है। एक बार स्टॉक अपना मोमेंटम बना लेगा तो काफ़ी सारे नए इन्वेस्टर्स इसमें इन्वेस्ट करने के लिए इंटरेस्टेड होंगे और फिर जैसे ही इन्वेस्टेड करने के लिए इंटरेस्टेड होंगे तो उसके बाद स्टॉक में और तेज़ी नज़र आएगी आपको। Thank you so much.